कहता है कि
जानकार बनिए, चौकन्ने रहिए।
हम्म।
अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपकी मेज़बान उज़्मा शबीर आपका खैर मकदम करती हूँ यूथ फोरम के आज के दिलचस्प शुमारे में। नाज़रीन, यूथ फोरम एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां हम आज के नौजवानों के लिए अहम मसाइल पर बातचीत करते हैं। और जब हम बात करते हैं आज के दौर की, तो आज के दौर में जहां दुनिया तेज़ी से बदल रही है, वहीं हमारे नौजवानों के लिए मयारी तालीम की अहमियत भी कई ज़्यादा बढ़ चुकी है। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम डिस्कस करेंगे the future of higher education in Jammu and Kashmir. आज के प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे क्या मुस्तकबिल है आला तालीम का जम्मू कश्मीर में, क्या क्या चैलेंजेस का सामना हमें करना पड़ता है, कैसे इन चैलेंजेस को हम हल कर सकते हैं, ये सब हम डिस्कस करेंगे हमारे माहिरीन के साथ। तो आइए सबसे पहले आपका तारुफ कराते हमारे माहिरीन से। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर मोहम्मद फ़ारूक मीर, जो कि हैं Director, Directorate of Admission, University of Kashmir में। हमारे साथ मौजूद हैं मिस इस्मा हमीद जी, जो कि हैं Assistant Professor, Department of English Language and Literature, Islamic University of Science and Technology में। और आखिरी में हमारे साथ मौजूद हैं मिस्टर मुशर्रफ एजाज बाबा, जो कि एक होनहार तालिब इल्म हैं एनआईटी के। आप सब माहिरीन का बहुत बहुत इस्तकबाल आज के हमारे प्रोग्राम में। सबसे पहले डायरेक्टर साहब, मैं आपको खुशामद करती हूँ चूँकि आप हमारे मरकज़ी मेहमान हैं। तो आपसे जानना चाहेंगे, जब हम बात करते हैं जम्मू कश्मीर की, तो जम्मू कश्मीर में आला तालीम के हवाले से आपकी क्या राय है? और अगर हम बात करेंगे एडमिशन प्रोसेस की, तो एडमिशन प्रोसेस में कौन कौन से ऐसे चैलेंजेस हैं जिनका हमें सामना करना पड़ता है, इन चैलेंजेस को हम कैसे हल कर सकते हैं?
पहले उज़्मा जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आज आपने यहाँ आने का मौका दिया ताकि नाजरीन जो हमारे हैं ये बिल्कुल वाकिफ़ हो जाएं जो कि हमारी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी है, जो कि वेरी रिसेंटली यहाँ इम्प्लीमेंट हुई है।
जी। हम्म हम्म। जी। इम्प्लीमेंट हुई, बिल्कुल।
तो इसके बारे में बात करना तो मैं समझता हूँ कि this is the right platform जहाँ हमें बात करनी चाहिए।
हम्म हम्म।
तो सबसे बड़ा ये जो है चैलेंज, क्योंकि काफ़ी टाइम से दो तीन साल से इसका ये जो चल रहा है, जो देखने को मिला और जो इसमें एक तजुर्बा हमें हुआ है कि ये कौन कौन सी दिक्कतें आती हैं।
हम्म हम्म।
ये हर एक चीज़ में जो भी कोई नई चीज़ इमिडिएटली इम्प्लीमेंट करनी हो तो इसमें डिफ़िकल्टीज आती रहती हैं, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि उनका सोल्यूशन नहीं है।
बिल्कुल। हम्म हम्म। आती है, बिल्कुल। हम्म हम्म।
तो इस सिलसिले में मैं ये कहना चाहूँगा कि जो एक एकेडमिक कैलेंडर जो कि गवर्नमेंट ने फिक्स किया हुआ है, बहुत ही अच्छा एकेडमिक कैलेंडर है कि हमारे एग्ज़ाम्स जो हैं या हमारा सेशन जो है जो शुरू होना है, it should start, class work should start from the month of first week of August, जो कि बहुत अच्छा ये जो है स्टार्ट है।
बिल्कुल। जी। हम्म हम्म। हम्म।
और एग्ज़ाम्स जो होने हैं in the month of December, और एक अच्छा खासा स्पेन आता है इसमें अगस्त से लेकर दिसंबर तक, जो कि हमें चाहिए ही चाहिए यूजीसी रेगुलेशंस के मुताबिक कि 90 वर्किंग डेज आनी चाहिए इसमें।
जी। दिसंबर तक। हम्म। बिल्कुल। हम्म।
Approximately it is around four months, ताकि बच्चों का कोर्स जो है वो कंप्लीट हो जाए और बच्चे अच्छे से प्रिपेयर करके in the month of December exam में अपेयर हो जाए।
जी। हम्म।
लेकिन कुछ जो डिफ़िकल्टीज़ की आपने बात की है, क्योंकि मैंने शुरू में ही कहा है कि डिफ़िकल्टीज आती रहती है, that's a natural phenomena, but we have to overcome all these difficulties.
बिल्कुल। हम्म। आती है।
So ये है कि हमें बिल्कुल पर्टिकुलर रहना है कि अगर एकेडमिक कैलेंडर में कि हमें फर्स्ट अगस्त से क्लासेस शुरू करने हैं, we have to stick to that.
हम्म।
हमें क्या होता है, हमारी एडमिशन प्रोसेस डिले हो जाती है, उसकी वजूहात है।
जी।
ये मैं नहीं कहूँगा कि इसमें डिलिबरेटली ये जो है कोई ऐसा अटेम्प्ट है कि ये हो जाता है, लेकिन कुछ दुश्वारियों के से कि ये कभी रिजल्ट डिले सी के थ्रू अप्लाई करना पड़ता है बच्चों को, और फिर उसमें कुछ रिजल्ट डिक्लेरेशन में कुछ डिले हो जाता है।
हम्म। जी। हम्म।
जब रिजल्ट डिक्लेरेशन में डिले हो जाता है तो फिर ये जो है admission process through online mode, चाहे यहाँ ई समर्थ के थ्रू करते हैं बच्चे डिफरेंट कॉलेजेस में या यूनिवर्सिटीज़ में, तो उसमें काफ़ी डिले होता है। जैसे कि आपको पता है, अगर आप डेटा देखें तो पिछली बार हमें 15 सितंबर के बाद ही क्लास वर्क शुरू हो गई।
जी।
दैट मीन्स अगर आप फर्स्ट अगस्त और 15 सितंबर की बात करें, अराउंड ये डेढ़ महीना आता है, और ये डेढ़ महीना जब हमें पहले ही क्लास शुरू करने के साथ ही हमारा स्किप हो गया, तो हमारी डेडलाइन जो दिसंबर की है वो हम मीट नहीं कर पाते हैं, क्योंकि दिसंबर में हमें एग्जाम में अपेयर होना ही होना है।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल। हम्म।
नंबर वन, वो 90 वर्किंग डेज हमारे पास आते नहीं है।
हम्म।
जब 90 वर्किंग डेज नहीं आए, दैट मीन्स कि बच्चों का कोर्स कंप्लीट नहीं हो सकता, और आगे से फिर दिसंबर में विंटर वेकेशन होती है।
कंप्लीट नहीं हो सकता, बिल्कुल। हम्म।
सो इस चीज़ को हैंडल करना जो कि एक बहुत इंपॉर्टेंट चैलेंज है हमारे लिए, कि बहुत ज़रूरी है कि हमें टाइम पर एडमिशन प्रोसेस शुरू करना है, ताकि टाइम पर हम क्लास वर्क जो है which is as per the academic calendar first August से हमने शुरू करना है।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। स्टार्ट करें। हम्म। बिल्कुल।
वो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट चैलेंज है और इसको हमने किसी भी सूरत में मीट करना है।
हम्म। बिल्कुल।
अब डिफ़िकल्टीज तो आती रहती है, जैसे मैंने कहा it's a natural phenomena, इसमें ये नहीं है, लेकिन We should be very clear about it how to resolve these problems.
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
इनको सोल्यूशन कैसे, सोल्यूशन कोई डिफिकल्ट नहीं है। जैसे मैंने कहा कि शुरू हो जाएगा प्रोसेस, हमें भी शुरू करना है and we should be ready by first week of August with the class work.
हम्म। बिल्कुल। जी बिल्कुल।
वो एक इंपॉर्टेंट चैलेंज और इस इंपॉर्टेंट चैलेंज को ये सोल्यूशन है मेरे हिसाब से।
बिल्कुल जी। सर बहुत बहुत शुक्रिया आपका। आगे और आपसे बातचीत करेंगे, फिलहाल हम रुख करते हैं इस्मा जी की ओर। आपसे जानना चाहेंगे यहाँ पे जब हम हायर एजुकेशन सिस्टम की बात करते हैं, जैसे हमने अभी आ, सर से बात की, उन्होंने एडमिशन प्रोसेस के बारे में बात की कि क्या क्या चैलेंजेस आते हैं। जब हायर एजुकेशन सिस्टम की बात करते हैं तो वहाँ पे कौन कौन से चैलेंजेस का सामना हमें करना पड़ता है और क्या कुछ रीसेंट चेंजेस आई हैं एजुकेशन पॉलिसीज़ में ताकि हम वो एजुकेशन स्टैंडर्ड्स को मीट कर पाए।
Uh, thank you, Uzma, for inviting me to this program. It's a wonderful platform to share, as Sir said, about this new education policy, which I think most of the people don't know.
hmm
So if we talk about education policy, the new one, uh, NEP 2020, it's a very beneficial policy for the entire nation, for students, and uh, for future of the students.
ट्वेंटी ट्वेंटी। hmm
Old education policy में हमारा traditional face to face learning होता था, रिजिड करिकुलम होता था, एक स्टैंडर्डाइज्ड करिकुलम होता था, फिक्स्ड डिसिप्लिन्स होते थे और टीचर भी एक ट्रेडिशनल मेथडोलॉजी फॉलो करते थे पढ़ाने के लिए, face to face learning and एक कंटिन्यूअस काइंड ऑफ एग्जामिनेशन होता था।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल।
Now all this has changed. New education policy में फोर इंपॉर्टेंट पिलर्स है।
हम्म।
One is multi disciplinary learning. तो हमारा बच्चा एक फिक्स्ड डिसिप्लिन नहीं पढ़ता है, वो बिल्कुल अलग अलग डिसिप्लिन्स को फ्यूज़ करके, कंबाइन करके अपनी एजुकेशन हासिल करता है।
हम्म। बिल्कुल।
It is multi disciplinary learning, also interdisciplinary interdisciplinary learning.
हम्म।
So not only इसी अगर ह्यूमैनिटीज़ का स्टूडेंट्स है, he will have a good overview of sciences, natural sciences, liberal arts and other commerce, economics, other subjects as.
हम्म।
तो वो एक फ्लेक्सिबिलिटी और चॉइस उसके पास है।
एज वेल। हम्म।
सो मल्टी डिसिप्लिनरी लर्निंग है बच्चे के लिए अब अवेलेबल, करिकुलम फ्लेक्सिबल है टोटली एंड uh, अभी जो फोकस है एनईपी 2020 का from multi disciplinary, the another important feature is that we are focusing on research.
हम्म। hmm.
पहले जो रिसर्च और इनोवेशन होता था कुछ ही प्रीमियर इंस्टीट्यूशंस के लिए uh, तक महदूद होता था।
होता था। हम्म बिल्कुल।
अब it has widened, every institution will focus on research and innovation.
हम्म। Innovation.
Another important pillar is technology and innovation and using all kinds of digital online platforms, यानी कि जिस टेक डिजिटल वर्ल्ड में हम रह रहे हैं उसको कैसे हम अपने एजुकेशन सिस्टम में इम्बाइब करें ताकि हमारा बच्चा कल के चैलेंजेस के लिए रेडी हो।
Online learning. हम्म। हम्म।
तो उसका थर्ड पिलर है।
रेडी रहे। हम्म।
दूसरा है decentralizing of the governance. That means first पहले जो इंस्टीट्यूशंस, यूनिवर्सिटीज, कॉलेजेस एक सेंट्रलाइज गवर्नेंस सिस्टम के अंडर होते थे, now that has been decentralized. तो ज़्यादा ऑटोनॉमी है इंस्टीट्यूशंस को करिकुलम अपना चेंज करने के लिए या पॉलिसी डिसीजंस लेने के लिए, तो वो सारा कुछ इनकॉर्पोरेट हो गया है।
हम्म। बिल्कुल।
Now overall it is a very good policy, but when we come to implementation and the challenges, yes, ये transition एक traditional um, education policy जिसका होता था कि we have to uh, make uh, education accessible uh, to people, more people, uh, expansion of education, literacy and quality, old educational policy का focus था।
hmm. बिल्कुल। हम्म।
यहाँ वो focus change होके multidisciplinary learning, research and innovation, decentralized, uh, decentralized uh, governance and imbibing the technology, वो सब फोकस चेंज हुआ।
हम्म। टेक्नोलॉजी।
अब इस ट्रांजिशन को इम्प्लीमेंट uh, करना और इस ट्रांजिशन को uh, एक रियलिटी में तब्दील करना, there are a lot of challenges of course.
hmm. challenges.
First of all, हमारे बहुत सारे इंस्टीट्यूशंस में इंफ्रास्ट्रक्चर और टेक्नोलॉजिकल जो गैजेट्स और इंफ्रास्ट्रक्चर की ज़रूरत है उसकी कमी होगी।
hmm. हम्म। बिल्कुल।
दैट मीन्स जितना प्रॉमिसिंग एनईपी 2020 का एक एक्सपेंसिव ओवरव्यू है to provide education, are the institutions ready to follow it?
hmm.
तो एक तो इंफ्रास्ट्रक्चरल और टेक्नोलॉजिकल जो गैजेट्स है, जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, वो है इंस्टीट्यूशंस के पास कि नहीं, एक तो वो चैलेंज है सबसे पहले इंस्टीट्यूशन लेवल पे।
हम्म। कि नहीं, बिल्कुल। हम्म।
दूसरा चैलेंज है कि जो हमारा करिकुलम है, we will have to revise it, we'll have to update it so that it could meet the standards of NEP 2020, जो एम्स और ऑब्जेक्टिव्स है उसको वो मीट कर सके।
बिल्कुल। 2020। हम्म। बिल्कुल।
तीसरा हमारा है द टारगेट ग्रुप्स, जो हमारी रीजनल या लोकल डिस्पैरिटीज होती है, डिफरेंट बच्चे हमारे डिफरेंट बैकग्राउंड से आते हैं, उनका अपना स्कूलिंग लेवल का क्या background, are they ready for this change, this transition, will they be able to adapt to this transition, वो एक चैलेंज है।
हम्म। बिल्कुल। hmm. हम्म। बिल्कुल।
और एनईपी एनईपी 2020 में वी आल्सो हैव दिस कि हमें मार्जिनलाइज्ड सेक्शंस को भी टारगेट करना है, एजुकेशन उन तक पहुंचनी चाहिए।
हम्म।
There is lot of funding and you know commission बनाया गया है कि फाइनेंशियल एड, स्कॉलरशिप्स को एक्सटेंड किया गया है।
बिल्कुल।
तो वो वो जो हमारे टारगेटेड ग्रुप्स है उसके लिए टारगेटेड स्ट्रैटेजीज होनी चाहिए कि वो जो उनके लिए बना है वो उन तक पहुंचे, तो उसमें हमको थोड़े बहुत चैलेंजेस आ सकते हैं।
हम्म। आ सकते हैं, बिल्कुल।
And at the student level I would see I would say हमारा स्टूडेंट जो है uh, उसको by the time he is done with his higher secondary, उसको अपने एप्टीट्यूड के बारे में अभी वो पूरा श्योर नहीं होता है।
नहीं होता है, बिल्कुल।
यहाँ वो एनईपी 2020 करिकुलम में जब एडमिशन लेता है, there's lot of diversity, there's lot of variety उसके सामने, तो the student is confused, you understand?
हम्म। हम्म।
So उसको अपनी लेवल पे, पर्सनल लेवल पे उसको ये नहीं पता कि इतना सारा कुछ पढ़ने के बाद where will I go, दूसरा यानी कि करियर ओरिएंटेशन जो उसका है वो उसके बारे में श्योर नहीं होता है, अपने इंटरेस्ट्स और एप्टीट्यूड को लेकर वो एट हायर सेकेंडरी लेवल पूरा श्योर नहीं होता है।
नहीं होता है, बिल्कुल।
तो बाय द टाइम वो जैसे अंग्रेजी में ऑनर्स लेवल पे आना चाहता है, अंडर ग्रेड आर्ट्स और ह्यूमैनिटीज या इंग्लिश में, तो उसके साथ वो बहुत सारी चीज़ें पढ़ रहा है, वो कैसे उसको फॉर्मुलेट करेगा इन द मास्टर्स लेवल, मतलब क्या उसको आगे अंग्रेजी में मास्टर्स करना चाहिए या वो किसी और फील्ड की तरह डाइवर डाइवर्ट होगा, क्योंकि उसको अलग अलग सब्जेक्ट्स का ओवरव्यू मिल रहा है, एक्सपोजर मिल रहा है, तो वहाँ वो कंफ्यूजन है। तो उसके लिए आई थिंक जब हम एडमिशन्स करते हैं, of course all the universities provide orientation and बच्चों के लिए awareness program about the courses, हमारी यूनिवर्सिटी में भी होता है, केयू में भी होता है, but when we give admissions to student, student अपनी जगह पे श्योर नहीं है कि what is there in the basket और उसको क्या कुछ मिल रहा है। तो I think programs like this help students to understand कि आपका जो ये मल्टी डिसिप्लिनरी, इंटरडिसिप्लिनरी करिकुलम है उसमें क्या करियर ऑप्शंस हो सकते हैं, कहाँ आप जा सकते हैं, और एप्टीट्यूड, बच्चे का एप्टीट्यूड और इंटरेस्ट पूरी तरह से स्ट्रांगली वो क्लैरिफाई हो जाए उसके बारे में। I think at higher secondary level also schools have to do little bit of career counseling or awareness programs about what are the future options, what a particular program offers and how it could uh, you know change into a better career opportunity.
प्रोग्राम्स, बिल्कुल।
And uh, student ये भी apprehensive है कि इतना पढ़ने के बाद जो exit options है NEP में, like first year, second year, third year, fourth year, which is very yeah okay.
जी बिल्कुल। हम्म हम्म। बिल्कुल, उस पर हम आगे भी और बातचीत करेंगे। आपके साथ आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you.
फिलहाल हम रुख करते हैं मुशर्रफ जी आपकी ओर। आपसे यहाँ पे जाना चाहेंगे, क्योंकि आप स्टूडेंट हैं एनआईटी के, तो अगर हम बात करते हैं हकीकी दुनिया की, तो प्रैक्टिकल नॉलेज जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो क्या आपको करिकुलम उसमें इम्प्रूवमेंट प्रोवाइड कर रहा है और क्या आपको एनआईटी से इनफ अपॉर्चुनिटीज़ मिल रही हैं, चाहे हम इंटर्नशिप्स की बात करें या चाहे हम अमली तजुर्बे की बात करेंगे?
So uh, first of all, thank you for having me here and letting me share my uh, views. तो जैसे आपने बात की करिकुलम की, so I believe as as a student जो करिकुलम एनआईटी प्रोवाइड कर रहा है इट्स वेरी रोबस्ट और मतलब ये पूरे एक स्टूडेंट की डेवलपमेंट पे फोकस करता है।
हम्म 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 बिल्कुल।
uh, उसके चाहे वो क्रिटिकल थिंकिंग हो गई, उसकी self improvement in every other way.
Hmm
For example, if I talk about my particular branch, electrical engineering, आप पहले साल में एंटर करते हैं एंड जब आप चौथे साल में आप बाहर निकलते हैं as a graduate, I guess आपको हर एक नॉलेज होती है about the field, the practical knowledge, the theoretical knowledge, every other thing.
हम्म
And ऐसा नहीं है कि जो हमारी करिकुलम uh, है वो सिर्फ थियरी बेस्ड होती है, जो सिर्फ हमारी ब्रांच स्पेसिफिक रहेगी।
We are you know fostered about coding etcetera, programming जो आजकल काफ़ी वो टॉप नॉच हॉट स्किल्स होती है, वो सब भी सिखाई जाती है।
हम्म
Uh, इसके अलावा एक प्रैक्टिकल uh, नॉलेज जो इंजीनियरिंग में which is you know very important in engineering, वो सब भी हमें उस पर काफ़ी जोर दिया जाता है।
हम्म बिल्कुल।
यू नो इफ़ अगर कोई स्टूडेंट uh, एक लैब भी मिस कर देता है तो he is questioned on that, he is you know scolded on that कि why are you missing such important things, and you know because engineering is based on practical knowledge, practicals, labs and field work.
hmm Hmm
Other than that, I guess uh, industrial tours, uh, uh, commercial like industrial tours, practical tours, आपको साइट विजिट करवाना, like as an electrical engineer आपको जनरेटिंग स्टेशंस ले जाना, सब स्टेशंस ले जाना, टू हैव दैट फील कि एक्चुअल वर्ल्ड है क्या, वो सब भी प्रोवाइड किया जाता है।
hmm hmm बिल्कुल। हम्म
एंड अदर देन दैट जो आपने कहा इंटर्नशिप्स, सो आई गेस हर एक इंजीनियरिंग कॉलेज में अदर देन एनआईटी uh, एक ये लाजमी है कि इंटर्नशिप्स हो, एटलीस्ट 45 डेज की इंटर्नशिप्स हो।
हम्म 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 बिल्कुल।
And for NIT it starts from third year, pre final year में आपको एक इंटर्नशिप करनी होती है for 45 days and it has its credits, तो ऐसा नहीं है कि it would be taken as lightly या एग्जैक्टली, तो वो सब भी देखना पड़ता है।
हम्म बिल्कुल। फॉर ग्रांटेड। हम्म
एंड जो डिपार्टमेंट है training and placements NIT Srinagar का, वो इस चीज़ को काफ़ी सीरियसली लेता है। You have to submit the report with certificates and offer letters and everything जो एक वैलिड प्रूफ है।
hmm हम्म
एंड उसके बाद आपका वाइवा वगैरह होता है ताकि you know they would know कि आपने एक्चुअल काम किया है इस फील्ड में कि नहीं।
या नहीं, बिल्कुल। हम्म
आई गेस जो टोटल करिकुलम है other than academics only, workshops हो गई, सेमिनार्स हो गए, वो सारे आपको ऐसे फॉस्टर करते हैं ताकि आप चार साल के बाद एक पूरा एक वो फुल फ्लेज्ड प्रोडक्ट निकले and you can serve and cater the society in a better way.
हम्म hmm बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। आगे और साहब आपके साथ बातचीत करेंगे, फिलहाल हम रुख करते हैं डायरेक्टर साहब आपकी ओर। डॉक्टर साहब, यहाँ पे आपसे जानना चाहेंगे, चूँकि टेक्नोलॉजी का दौर है, तो क्या टेक्नोलॉजी जो है एडमिशन प्रोसेस में इंटीग्रेट हुई है, और अगर हम बात करेंगे आगे के प्लान्स की, तो क्या आपके कुछ प्लान्स हैं कि जो artificial intelligence driven admission tools है उनको इंट्रोड्यूस किया जाए?
ये आपका कहना बिल्कुल सही है क्योंकि टेक्नोलॉजी इस वक्त बहुत ही इम्पोर्टेंट है, क्योंकि टेक्नोलॉजी का मतलब ये है कि विदाउट वेस्टिंग टाइम कि हमें ये जो है प्रोसेसेस जो है बहुत फास्ट होनी है।
हम्म बिल्कुल। हम्म फास्ट हो। हम्म
तो हमें इस चीज़ का ख्याल रखना है कि अगर टेक्नोलॉजी को हम यूज़ करें, हम टाइम को बचाने के लिए करते हैं यूज़।
बिल्कुल। हम्म
ऐसा ना हो कि टेक्नोलॉजी हम उस सिचुएशन में यूज़ करें जैसे कि हम टेक्नोलॉजी यूज़ करते करते हम टाइम ज़ाया करें।
हम्म
इस बात का बहुत ही इंपॉर्टेंट ये जो है ख्याल रखना है। मैं क्योंकि ये क्यों इस वक्त कह रहा हूँ इस बात को लेके, क्योंकि हम बात कर रहे हैं सी यू ई टी की और हायर एजुकेशन एडमिशन्स की बात कर रहे हैं और क्या कंसर्न्स हैं और किस तरीके से उन कंसर्न्स को एड्रेस किया जाएगा।
ख्याल रखना है हमें। हम्म हम्म। बिल्कुल।
That is why कि मैं इस टेक्नोलॉजी को इस वजह से एक्सप्लेन कर रहा हूँ कि ऐसा भी नहीं होना चाहिए कि टेक्नोलॉजी को हम यूज़ करें और हम टाइम ज़ाया करें।
हम्म।
या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बात आपने कही है।
बिल्कुल।
ये जो हमारा इस वक्त एडमिशन प्रोसेस है हायर एजुकेशन लेवल पे, ये एक सेंट्रलाइज्ड सिस्टम है, centralised admission cum selection process है।
हम्म।
It required some sort of, I should say कि सम अटेंशन, क्योंकि हमें ये centralised admission cum selection process जो है, ये जो है वहां पर हमें करना चाहिए कि जहां पर हमारे पास नंबर ऑफ एप्लीकेंट्स ज्यादा हो इनटेक से, वहां पर ये बिल्कुल अच्छी तरीके से हम इसको कर सकते हैं और technology definitely will help us to resolve this crisis कि हमारे पास मैक्सिमम नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हैं, टेक्नोलॉजी को यूज करके will address the issue very properly, क्योंकि सब्जेक्ट ज्यादा हैं, कैंडिडेट्स ज्यादा हैं, इंस्टीट्यूशंस हमारे पास बहुत सारे हैं।
हम्म। जी, ज्यादा हैं, जी बिल्कुल।
लेकिन मुझे लगता है कि टेक्नोलॉजी को अगर हम किसी किसी सिचुएशन में यूज ना करें, लाइक कि हमारे पास ऐसी भी सिचुएशन है कि कैंडिडेट्स हमारे पास ज़्यादा नहीं है, इन कैंडिडेट्स को हम कह सकते हैं कि directly they can approach the colleges and they can seek admission directly there without using the technology, और उससे क्या, उससे हमारा टाइम बच जाएगा। टाइम बचने के साथ साथ वो जो है फाइनली उनका डेटा जो है कैंडिडेट्स का वो अपलोड कर सकते हैं समर्थ पोर्टल के थ्रू, ताकि ये एक इंपॉर्टेंट डेटा रहेगा गवर्नमेंट के पास, कॉलेजेस के पास, हायर एजुकेशन के पास। अगर इस सिचुएशन में हम टेक्नोलॉजी को यूज करें, जो कि हमें देखने को मिलता है कि ये सारे कोर्सेज में, सारे सब्जेक्ट्स में, सारी इंस्टीट्यूशंस में इस टेक्नोलॉजी को यूज करके जहां बच्चे कम भी थे उनको भी टेक्नोलॉजी यूज करनी पड़ी और ज्यादा ऑफ कोर्स उनको तो करना ही करना है।
बिल्कुल
तो उस वजह से, क्योंकि मैंने गौर से इस चीज को देखा कि उससे हमारा टाइम जो ये जो मैं डेढ़ महीने की गैप डिस्कस करता था, ये डेढ़ महीने की गैप या पौने दो महीने की गैप हम कवर कर सकते हैं।
बिल्कुल
बच्चे डायरेक्टली जाएं कॉलेजेस में, एनरोलमेंट करें, वहां कॉलेज के पास डाटा रहेगा, समर्थ पोर्टल पे अपलोड होगा, इंफॉर्मेशन सर्कुलेट हो जाएगी, it will be available everywhere.
बिल्कुल।
Rather than अगर बच्चे को कहेंगे कि आप उधर जाएं फिर इधर इधर जाएं, ये जरूरत नहीं है, कुछ बच्चे ही हैं, तो directly they can approach to concern colleges, या उसको नहीं कहेंगे कि आपको ये जो है दूर कहीं जाना है, उसको कहीं दूसरी जगह कॉलेज मिलेगा जो उसके रेजिडेंस से दूर होगा।
हाँ, हाँ।
तो एक बात से मैं उस बात से बिल्कुल सहमत हूं कि एक जैसे कि अभी डॉक्टर साहब ने कहा कि एक नई एजुकेशन पॉलिसी जो है, इसमें ये बहुत ही अच्छी पॉलिसी है, बहुत ही अच्छी चेंज है इस एजुकेशन सिस्टम में, और इसमें जॉब ओरिएंटेड कोर्सेज हैं और इसमें स्किल बेस्ड कोर्सेज हैं, इसमें मल्टी डिसिप्लिनरी कोर्सेज हैं, इसमें हमें ऑप्ट करना है फॉर मेजर ये जो है सब्जेक्ट्स, माइनर सब्जेक्ट्स।
हम्म। बिल्कुल। हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म, बिल्कुल।
मैं उस नेक्स्ट टाइम हम उस उन चीज़ों को हम थोड़ा डिटेल में डिस्कस करें कि किस तरीके से हम मेजर्स और माइनर्स को चूज करें, किस तरीके से हम मल्टी डिसिप्लिनरी सब्जेक्ट्स को चूज करें, वो एक अलग मुद्दा है।
हम्म हम्म। बिल्कुल।
लेकिन इस वक्त जो हमारा जो आपने टेक्नोलॉजी रिलेटेड पूछा है, तो मैं उसी पर फोकस रहूंगा कि हमारे लिए इस वक्त बेहतर रहता है कि अगर इसको हम सेंट्रलाइज्ड करें, लेकिन वहां सेंट्रलाइज्ड करें जहां जरूरत है हमें।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। बिल्कुल।
जैसे कि मैंने कहा कि हमारे पास बहुत सारे सब्जेक्ट्स होंगे, बहुत सारे इंस्टीट्यूशंस हैं, तो स्टूडेंट्स का नंबर बहुत ज्यादा है, तो फिर उस सिचुएशन में इस टेक्नोलॉजी को हम यूज कर सकते हैं, रादर देन कि हम छोड़ दें ये मसला, डिसेंट्रलाइज भी कर सकते हैं इसको, जिससे हमारा टाइम बच जाता है कि हमारे पास बच्चे कम हैं, कोर्सेज कम है, हमारे पास इंस्टीट्यूशन, बच्चों को कहेंगे हम straight away they can approach to colleges, they can complete the admission formalities.
हम्म हम्म। स्टूडेंट्स का नंबर ज़्यादा। बिल्कुल। इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, बिल्कुल। हम्म हम्म। बिल्कुल। हम्म हम्म।
Uh, college uh, authorities can uh, select them on the basis of first come first serve basis, and finally it will ease out the process.
हम्म हम्म। जी।
इससे टाइम बच जाएगा। देन एक बहुत कम परसेंटेज जो है हमें सेंट्रलाइज एक्सरसाइज के लिए रहेगी, ताकि बच्चों का वो जो है तब से क्लास वर्क शुरू हो जाएगा, बच्चों का टाइम ज़ाया नहीं हो जाएगा।
हम्म हम्म।
मैं बार बार इस वजह से कहता हूं कि ताकि हम मीट करें उस एकेडमिक कैलेंडर को जो हमने फर्स्ट अगस्त से शुरू करना है।
हम्म हम्म।
तो वो मेरा इसमें इंपॉर्टेंट कंसर्न है, ताकि ये जो है टेक्नोलॉजी का भी प्रॉपरली यूज हो और हम उस उस सिचुएशन को भी इग्नोर ना करें जिससे हमारा टाइम बच जाता है।
जी। हम्म हम्म। और कैलेंडर को भी हम फॉलो करें प्रॉपरली।
कैलेंडर को भी हमें, क्योंकि हम चैलेंज तो हमारा वही है, हमारा बेसिकली टारगेट वही है कि हम टाइम पर अपना एडमिशन प्रोसेस शुरू करें, टाइम पर हमारी क्लास वर्क शुरू हो और टाइम पर हमारे एग्जाम्स जो कि एकेडमिक कैलेंडर के हिसाब से दिसंबर है, जो कि मैंने अभी वजाहतन आपको कहा कि हमारे पास 90 वर्किंग डेज आनी चाहिए।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। और एग्ज़ाम भी टाइम पे। दिसंबर। हम्म हम्म। जी बिल्कुल। हम्म हम्म।
सो ये मेरे कहने का मतलब है कि टेक्नोलॉजी को हम यूज़ करें जो कि इंपॉर्टेंट है, लेकिन उसी स्टेज पर यूज़ करें जबकि हमें लगेगा कि इस टेक्नोलॉजी की ज़रूरत है और इससे हमें टाइम बच सकता है।
बिल्कुल। जहाँ पे ज़रूरत। हम्म हम्म। बिल्कुल।
ऐसा ना हो कि हम टेक्नोलॉजी को यूज़ करके हम टाइम ज़ाया करें और जिससे हमारा एकेडमिक कैलेंडर डिस्टर्ब हो जाए।
हम्म हम्म। जी बिल्कुल। आप जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका।
वो मेरा कहना है।
फ़िलहाल हम रुख करते इस्मा जी आपकी ओर। यहाँ पे आपसे जानना चाहेंगे कि जब हम बात करते हैं कुछ डिपार्टमेंट्स की, जैसे आपका डिपार्टमेंट है ह्यूमैनिटीज़ का, तो गवर्नमेंट और जो प्राइवेट सेक्टर है कैसे इसकी ग्रोथ और डेवलपमेंट के लिए सपोर्ट कर सकते हैं?
NEP 2020 policy caters to the inclusion of uh, humanities and social sciences as a mandatory uh, discipline for the development of critical thinking, creativity, um, analytical reasoning.
hmm hmm
तो ये मैंडेटरी है लेकिन what is happening government और जो हमारे इंस्टीट्यूशंस है they are in support of this developing humanities and social sciences as a discipline लेकिन जो हमारा स्टूडेंट uh, सेक्शन है और जो हमारा पेरेंट सेक्शन है वहाँ पर there is lot of emphasis on sciences that is because of the IT revolution, the internet revolution, uh, the digitization, ये जो हमारे छोटे छोटे बच्चों के हाथों में फ़ोन आ चुके हैं।
hmm हम्म बिल्कुल। science. hmm hmm हम्म
So everybody is more drawn towards sciences तो एक जो पब्लिक जो व्यू है वो साइंसेस की तरफ ज़्यादा है।
हम्म हम्म
हमारे डिसिप्लिन में वही बच्चे आते हैं जो who are very well aware कि उनको ह्यूमैनिटीज़ में ही जाना है उनको लिटरेचर फिलोसफी हिस्ट्री जैसे सब्जेक्ट्स पढ़ने हैं तो वो आते हैं।
हम्म
अब जब गवर्नमेंट के लेवल पे उन्होंने एन ई पी ट्वेंटी ट्वेंटी हमको दिया उसमें already there is a place for humanities लेकिन there have to be takers.
हम्म बिल्कुल।
There have there has to be a kind of an awareness among students and also parents that IT revolution hai, internet hai, we are living in an information world and internet world, we are just clicks away from everything.
parents. Hmm
But at the same time humanities का role ignore नहीं हो सकता है।
hmm हम्म
Humanities, social sciences बहुत ज़रूरी discipline है एक अच्छे enlightened सिविलाइज्ड सोसाइटी को क्रिएट करने के लिए। जो आइडियोलॉजीज है जो कॉन्सेप्ट्स है discipline like literature philosophy history psychology ये डिसिप्लिन्स बहुत इंपॉर्टेंट है for the understanding of human nature understanding of human relationships अगर हम कहेंगे science is the brain of life तो हम कहेंगे humanities and social sciences is the heart of life तो वो आपको एक डिसिप्लिन आपको ज़िंदगी आसान कैसे करता है वो सिखाता है तो दूसरा आपको ह्यूमैनिटीज़ आपको ज़िंदगी को जीना सिखाता है।
हम्म बिल्कुल। हम्म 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 बिल्कुल। बिल्कुल जी बहुत।
तो वो अवेयरनेस क्रिएट करना है स्टूडेंट्स और पेरेंट्स में।
पेरेंट्स में बिल्कुल।
गवर्नमेंट और सेंटर और पॉलिसी के हिसाब से we have full support for humanities.
हम्म जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। फ़िलहाल हम रुख करते हैं आपकी ओर। आपसे यहाँ पे जानना चाहेंगे क्योंकि कुछ रिसर्च प्रोजेक्ट्स होते हैं जो स्टूडेंट्स को मिलते हैं, स्टूडेंट्स उनमें पार्टिसिपेट करते हैं, तो क्या आपने किसी रिसर्च प्रोजेक्ट में पार्टिसिपेट किया है? और अगर हम बात करेंगे एक जो तालिब इल्म होता है उसके मुस्तकबिल को क्या ये किस तरह से शेप करने में मदद करता है?
सो uh, First of all, uh, I got an opportunity recently winters में uh, एक प्रीमियर इंस्टीट्यूट आईआईएससी बैंगलोर से मुझे एक रिसर्च प्रोजेक्ट ऑफर हुआ था।
हम्म हम्म बिल्कुल।
And I was working there as a research intern.
हम्म
So उस टाइम पे during two to three months of that research internship मैंने बहुत कुछ सीखा related to my field like जो आप एकेडमिकली सीखते हैं इन कॉलेज, आप पढ़ते हैं, बट uh, जो आप इंडस्ट्रीज में यूज करते हैं दैट्स अ बिट डिफरेंट.
हम्म हम्म बिल्कुल।
आप एग्जैक्टली सेम चीज तो ऑब्वियसली इंप्लीमेंट नहीं करेंगे, बट द बेस जो आपको पढ़ाते हैं कॉलेज में रिमेन्स द सेम.
हम्म नहीं कर सकते। हम्म बिल्कुल। हम्म
तो वो चीज़ जो है मैंने उस इंटर्नशिप में इस्तेमाल की थी, रिसर्च इंटर्नशिप में इस्तेमाल की थी। एंड रिसर्च इंटर्नशिप में आपको एज अ होल आप बहुत कुछ सीखते हैं।
हम्म
आप सिर्फ एक ही पर्टिकुलर चीज़ पे महदूद नहीं होते, आप पढ़ना सीखते हैं, आप पेपर्स को you know critical thinking, analysis, ये सब आप ये सब जो इंपॉर्टेंट स्किल्स है फॉर सेल्फ डेवलपमेंट, ये सब भी सीखते हैं।
हम्म
एंड इसके अलावा मेरे ख्याल से for an engineering student research is very important for the overall development of the society and for himself as well.
हम्म बिल्कुल। हम्म
Like जो हम बात करते हैं आजकल सोलर टेक्नोलॉजीज की, एक वक्त पे ये भी एक कॉन्सेप्ट था, फिर हम सेमीकंडक्टर्स पे आ गए, फिर सोलर सेल्स पे आ गए, आज सोलर वॉल्स हमारे पास है।
हम्म हम्म बिल्कुल। हम्म
तो एक कॉन्सेप्ट था, जब इस पे कॉन्टिन्यूस रिसर्च रहा, जब इस पे आर एन डी अच्छा खासा रहा, तो ऑब्वियसली आज हम एक ऐसी लेवल पे आ गए जहाँ पे हम सोसाइटी को बहुत एडवांटेज दे रहे हैं थ्रू दिस थिंग।
हम्म
और ऐसे बहुत सी चीज़ें, ईवीज है जो एक कॉन्सेप्ट था, आज वो रियलिटी है।
हम्म
ऐसे और भी बहुत से रिसर्च है जो कॉन्टिन्यूस डेवलपमेंट में है, आर एन डी चल रही है उस पर, एंड आई गेस वो सोसाइटी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है at a point.
हम्म जी।
So research, overall development of a person as well as society is very important.
जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। और भी कुछ आपके साथ डिस्कस करना था लेकिन वक्त इजाज़त नहीं दे रहा है। आप सब माहिरीन का बहुत बहुत शुक्रिया यहाँ तशरीफ़ लाने के लिए।
Thank you.
शुक्रिया उस्मा।
नाजरीन, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया अभी तक हमारे साथ जुड़े रहने के लिए। इंशाअल्लाह अगले शुमारे में आपसे फिर से मुलाकात होगी। तब तक के लिए खुदा हाफ़िज़।